दोस्तों, अगर आपके पास चार वोल्ट का battery है और ख़राब हो चुका है तो इसको भी आप रिपेयर कर सकते हैं। और दोस्तों, इसका जो चार्जिंग का प्रॉब्लम होता है, जैसे कि इसको चार्ज करने के लिए आपको mobile charger को ख़राब करके इसका आगे का कट करके तब चार्जिंग करना पड़ता है। मैं ऐसा सॉल्यूशन बताऊंगा जिससे ये फास्ट चार्जिंग मिलेगा और ये रिपेयरिंग भी होगा। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसकी मदद से मैंने इसमें battery में पानी दे दिया हूँ। कुछ इस प्रकार से आप इसको खोल लीजिएगा। यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर खोलने वाला सिस्टम रहता है। ये देखिए, यहाँ से खोल लीजिएगा इसको इस तरह से। खोलने के बाद ये दो ढक्कन निकालिएगा इस तरह से, और उसके बाद में ये सिरिंज से इसमें जो बड़ा वाला battery का पानी होता है, इसमें battery का पानी में इसको battery इसमें battery का पानी डाल दीजिएगा। जैसे कि मैं अभी डाला हूँ, देख सकते हैं यहाँ पर पानी लगा हुआ है, तो मैं इसमें डाल दिया हूँ। अब चलिए इसमें चार्जिंग का बता रहा हूँ, इसको चार्ज कैसे करें। तो इसके लिए आपको चाहिए, ये देखिए ए सी डी सी सर्किट है ये, और इसी से चार्जिंग करेंगे। इसमें मैं पहले आपको वोल्ट चेक करके दिखाता हूँ कि कहाँ पर वोल्ट मिलता है। जो हम लोगों का ये जो डीसी वाला सेक्शन होता है, जो एसी डीसी में जो battery को चार्जिंग वाला जो कनेक्टर कनेक्टर लगा रहता है, यहाँ पर हम लोग चेक करेंगे कि कितना वोल्ट दे रहा है, जिससे ये चार्ज हो जाए। तो चलिए इसको कनेक्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए, मैंने इसमें करंट कनेक्शन कर दिया हूँ। अब चलिए इसका वोल्टेज चेक करके दिखाते हैं कितना वोल्टेज इसमें दे रहा है। तो ये देख सकते हैं सात वोल्ट के करीब, सात आठ वोल्ट के करीब में ये आउटपुट दे रहा है। इससे दोस्तों जल्दी चार्ज हो जाएगा आपका battery. चलिए इसको battery को चार्ज करके देखते हैं। तो ये देखिए, ये वाला जो battery है मेरा, ये छोटा वाला, इसमें अभी कितना कितना battery बचा हुआ है, चलिए इसको पहले चेक कर लेते हैं। तो ये हो गया प्लस, ये माइनस, और बिल्कुल देखिए जीरो जीरो सेवन करके कुछ नाम मात्रा का है। तो चलिए मैं इसमें कनेक्शन करके दिखता हूँ कि कितना देर में ये चार्ज कर लेता है। बिल्कुल नाम मात्रा का इसमें battery है। तो चलिए मैं इसका कनेक्शन कर लेता हूँ। तो ये वाला माइनस है दोस्तों, तो यहाँ माइनस का कनेक्शन कर लेंगे, और ये प्लस है तो यहाँ पर प्लस का कनेक्शन कर लेंगे। तो यहाँ पर कनेक्शन कर दिया हूँ। अब इसमें मैं करंट दे दे रहा हूँ। बस थोड़ा देर में देखेंगे कितना देर में चार्ज ले लेता है।
दोस्तों मैं ज़्यादा देर नहीं रखा हूँ, थोड़ा देर रखा हूँ। तो चलिए थोड़ा देर में देखिए कितना चार्ज हो रहा है। मैं सिर्फ बता रहा हूँ, नहीं तो इसको चार्जिंग करूँगा तो कम से कम पाँच दस मिनट लगेगा और इससे वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो चलिए इसमें चेक कर लेते हैं, अगर थोड़ा भी battery बढ़ा है तो समझिए चार्ज लेगा। तो चलिए वोल्टेज चेक करते हैं। ये देख जीरो, ये देखिए ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी थर्टी फोर के करीब में दिखा रहा है, थर्टी सिक्स थर्टी सेवन, यानी कि बिल्कुल चार्ज लिया है। और ये ठीक से लगा लेता हूँ। ये देखिए, ये देखिए थर्टी थ्री के करीब में चार्ज लिया है, यानी कि ये चार्जिंग लेगा। तो आप लोग भी इस तरह से चार्ज कर सकते हैं ए सी डी सी बल्ब से। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इस तरह से आप ए सी डी सी सर्किट से आसानी से battery चार्ज कर सकते हैं। Thank you for watching Hari Technical.
Thanks.